नमस्कार दोस्तों, मैं केसी साहू सर आज आपको बताने वाला हूं कि जब आप फॉर्म भरते हैं, आयकर फॉर्म भरते हैं, तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है कटौती कैसे करें, है ना। यहाँ पर देखिए, यदि आप नई आयकर गणना के आधार पर कैलकुलेशन कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर आप जो मानक कटौती होता है वो तो कटौती शुरुआत में करते हैं, लेकिन जो हमें मार्जिन मनी का जो लाभ मिलता है वो हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे। यहाँ पर देखिए, नई आयकर के आधार पर यदि आप गणना करते हैं तो आपको ये जो कैलकुलेशन दिख रहा है उसमें आपको मार्जिन मनी का लाभ लेना है। वो कैलकुलेशन कहाँ पे होगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे ना तो आपको समझ आएगा कि मार्जिन मनी का कैलकुलेशन कैसे करते हैं और अधिकतम कितनी राशि पर आपको मार्जिन मनी का लाभ मिलेगा। जैसे यहाँ पर देखिए, हमने सात लाख तिरपन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये का लिया है, तो आपका अधिकतम राशि कितना रहेगा जिसमें आप मार्जिन मनी का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पर कैलकुलेशन आपको दिखाई दे रहा है, उसको आपको बहुत ध्यान से समझना होगा, क्योंकि कई लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं सर मार्जिन मनी का लाभ कितने रुपए में मिलता है और उसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। ये सारी चीज़ मैं बताने वाला हूँ। और इस वीडियो में मुख्य रूप से हम फार्म 16 भरना सीखेंगे। कई लोग जो है फार्म 16 को नहीं भर पाते हैं, तो वो पूरा प्रक्रिया आज मैं बताने वाला हूं। तो यहाँ पर देखिए, ऊपर में तो आपको बेसिक जानकारी भर लेना है, पेन नंबर, टेन नंबर जो भी भरने के लिए कहा जाता है वो भर लेंगे। और यहाँ पर जो आपका सालाना आय है ऊपर में सात लाख तिरपन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये या सत्ताईस रुपये जो भी आप भरते हैं उसको यहाँ पर भर लेंगे, आपका जो सालाना आय है। लेकिन याद रखिए, यहाँ पर जो मैं मार्जिन मनी का लाभ का कैलकुलेशन करके बताने वाला हूँ उसमें आपको यहाँ पर जो है समझ लेना है। सबसे पहले यहाँ पर जो हमें क्या भरना होता है, आपका जो वार्षिक आय होता है, सालाना जो आय होता है, उसको आपको सिंपल सा हिंदी फॉर्मेट में आपने जो भरा होगा या इंग्लिश फॉर्मेट में आपने जो भरा होगा उसका आपको यहाँ पर लिख लेना है। और याद रखिए, ये फॉर्म 16 है। फॉर्म 16 को आपको हमेशा इंग्लिश फॉर्मेट में भरना होता है, चाहे आपने हिंदी में भरा हो या इंग्लिश में भरा हो, लेकिन फॉर्म 16 जो है हिंदी में ही भर, इंग्लिश में ही भरना होता है। ये देखिए, हमने यहाँ पर भर लिया सालाना जो आय है और किसी अन्य स्रोत से आय होता है उसको यहाँ पर आपको लिखना होता है। लेकिन अगर आपका किसी अन्य स्रोत से आय नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर अपने सालाना जो आय है उसको भर देंगे। उसके बाद देखिए, यहाँ पर कुछ राशि आपको भरना होता है यदि आप किसी अन्य चीज़ से इनकम करते हैं तो, या फिर आपका कोई किसी प्रकार का कोई कटौती है वो यहाँ पर भरना होता है, है ना। अगर आपने लोन लिया हुआ हो तो लोन की जो राशि होती है, जो ब्याज होता है, उसका यहाँ पर आपको छूट मिलता है। अगर आपने लिया है तो भरना है, नहीं तो यहाँ पर हम डैश कर देंगे, मतलब नहीं भरेंगे। तो हमने यहाँ पर देखिए, ना तो हमें किसी अन्य स्रोत से आय होता है और ना ही हमने यहाँ पर होम लोन ले रखा है, तो हमें यहाँ पर कोई छूट नहीं मिलने वाला है। ये हो गया। अब हम आ जाएंगे यहाँ पर, तो टोटल हमने भर लिया सात लाख तिरपन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये जो हमारा सालाना जो आय है उसको हम यहाँ पर भरेंगे। अब जो स्टैंडर्ड जो कटौती होता है वो नई आयकर गणना के आधार पर पचास हज़ार की जो छूट होती है वो दोनों में मिलता है, चाहे नई आयकर गणना हो या फिर पुरानी आयकर गणना हो, दोनों में ही आपको पचास हज़ार रुपये का छूट मिलता है। तो टोटल कितने रुपए का आपको यहाँ पर छूट मिल रहा है, ये देखिए नीचे में हमें किसी प्रकार का और छूट नहीं मिल रहा है, तो हम टोटल जो छूट मिल रहा है, स्टैंडर्ड जो कटौती है, मानक कटौती है, वो पचास हज़ार है। तो अब हम सात लाख तिरपन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये में पचास हज़ार को माइनस कर देंगे तो यहाँ पर हमारा जो कैलकुलेशन है वो हो गया है सात लाख, ठीक है, तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये। अब इसी राशि का हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है छूट। अब याद रखिए, यदि आपका जो आय है केवल सात लाख होता, इतना करने के बाद केवल सात लाख होता तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होता। याद रखिएगा, अगर केवल सात लाख होता, क्योंकि सात लाख तक होता है तो हमें पच्चीस हज़ार की और छूट मिलता है टोटल, है ना। तो वो अब हमें पच्चीस हज़ार का छूट नहीं मिलने वाला है, लेकिन वो अलग तरीके से मिलेगा। कैसे मिलेगा, उस कैलकुलेशन को यहाँ पर हम आपको करके बताने वाले हैं, ठीक है। तो उसी को हम करेंगे सीमांत राहत, है ना, मार्जिन मनी के रूप में कैलकुलेशन करने वाले हैं। तो इसको अब आपको ध्यान से देखना है, क्योंकि हमारा जो आयकर योग्य राशि है सात लाख तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये है, जो कि सात लाख से अधिक है, तो हमें यहाँ पर डायरेक्ट पच्चीस हज़ार का जो छूट मिलता है वो अब नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो वो हमें सीमांत राहत के रूप में मिलेगा, मार्जिन मनी के रूप में मिलेगा। तो मार्जिन मनी का लाभ हम कैसे लेंगे, इस वीडियो में हम पूरा आपको बताने वाले हैं। आगे की वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आगे का जो कैलकुलेशन है वो मार्जिन मनी वाला कैलकुलेशन है। तो यहाँ से आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि कई लोग नहीं समझ पाते हैं कि सर हमारी राशि इतनी है, मान लीजिए किसी का सात लाख पैंसठ हज़ार है टोटल, तो उसका मार्जिन मनी में कैलकुलेशन कैसे होगा। किसी का सात लाख सत्तर हज़ार है, सात लाख पचहत्तर हज़ार है कुल आय जो है, तो मार्जिन मनी का लाभ कैसे मिलेगा, क्योंकि उनका जो आयकर योग्य जो राशि है वो तो सात लाख पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार या फिर पच्चीस हज़ार होगा, है ना। तो देखिए, हमने अधिकतम आपको बता दूं सात लाख सत्तर हज़ार और सात सौ सत्तर रुपये तक है, याद रखिएगा अधिकतम राशि बता रहा हूं। यदि किसी व्यक्ति का जो आय है सात लाख सत्तर हज़ार सात सौ सत्तर रुपये है, तो उसको मार्जिन मनी का लाभ मिलेगा कैसे। अब देखिए, हमें किसी प्रकार का और छूट नहीं मिलेगा आयकर गणना में, याद रखिएगा। आपने एल आई सी लिया हुआ, बच्चों का ट्यूशन फीस, ये कोई भी लाभ आपको नहीं मिलेगा यदि आप नई आयकर गणना में कैलकुलेशन कर रहे हैं तो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आपको जो राशि है आपका, है ना, वो यहाँ पर आप भर देंगे। ध्यान दीजिए, ये फार्म सिक्सटीन आप जब भरें तो बहुत सावधानीपूर्वक भरना है, है ना। वीडियो को पूरा देखिएगा, हल्का से ब्लर हो गया है, आगे मैं इसको ठीक कर देता हूँ तो ब्लर नहीं रहेगा। वीडियो को पूरा आप देखते रहेंगे, आपको समझ आएगा। देखिए, हमारा आयकर योग्य जो राशि है वो हो गया है सात लाख तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये। अब इसी राशि का हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है। अब यहाँ से वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं मार्जिन मनी का जो कैलकुलेशन है वो भी आपको समझाने वाला हूँ, इसलिए दोनों प्रपत्र मैं आपके सामने रखूंगा, अगल बगल आप करके देख लीजिएगा। ये देखिए, दोनों प्रपत्र मैंने एक साथ रख दिया है। अब यहाँ से हम मार्जिन मनी का कैलकुलेशन करके बताने वाले हैं। तो हमारा आयकर योग्य राशि जो दिख रहा है वो सात लाख तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये, देखिए आपको क्लीन दिखाई दे रहा है, है ना। अब देखिए, शुरुआत में हमने तीन लाख रुपए तक का जीरो परसेंट कैलकुलेशन किया है, ठीक है।
उसके बाद हम करें हैं सेकंड स्लैब में तीन लाख से छः लाख का कितना हो रहा है, पंद्रह हज़ार हो रहा है। उसके बाद छः लाख से नौ लाख के बीच की राशि का हमने कैलकुलेशन किया है, तो हमारा हमारे आयकर योग्य राशि के आधार पर हमने उसका टेन परसेंट निकाला है, तो दस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये होगा। ये दशमलव में जो पैसा बन रहा है उसके आधार पर मैंने इसको राउंड फिगर में कर लिया है, तो दस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये। तो इन तीनों को हम जोड़ेंगे तो हमारा उत्तर कितना हो रहा है, अर्थात टोटल आय जो हमारा बन रहा है, है ना, वो कितना बन रहा है, पच्चीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये। याद रखिए ये पच्चीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये जो बन रहा है वो हमारे जो आय है सात लाख तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस जो है ये आयकर योग्य राशि है। आपका आयकर योग्य राशि कितना है उसके आधार पे आपको कैलकुलेशन करना है। लेकिन ये भी ध्यान देना है आपकी अधिकतम आय जो है सात लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सत्तर रुपये है, तभी आप क्या करेंगे, इस प्रकार जो सीमांत राहत दिख रहा है मार्जिन मनी जो हमने यहाँ पर लिख रखा है उसमें आपको छूट मिलेगा। ठीक है, ये एक सौ पंद्रह बी ए सी के तहत मिलता है। ठीक है, कंडिका आप इसका वेबसाइट होता है ऑफिशियल वेबसाइट भारत सरकार का, उसमें जाके आप इसके कंडिका को देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर पुराने फॉर्मेट में नहीं छपा था इसलिए मैंने यहाँ पर सीमांत राहत लिख दिया है। अब छूट आपको कैसे मिलेगा तो ध्यान दीजिएगा, आपने आयकर जो गणना किया है वो सात लाख और तीन लाख, सात लाख से कितना अधिक राशि है, है ना, सात लाख से जितना अधिक राशि है तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये, उसको आपने जो कैलकुलेशन किया है पच्चीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये, उसमें माइनस करेंगे तो हमारा उत्तर कितना रहा है इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये। हमेशा याद रखना है आपका जो सात लाख से जितना अधिक राशि है उसको माइनस करना होता है आपने जो आयकर कैलकुलेशन किया है। तो हमारा कैलकुलेशन कितना आया है पच्चीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये, उसमें आपको सात लाख से जितना अधिक राशि था उसको आपने क्या कर दिया माइनस, तो आपका उत्तर कितना आया इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये। तो ये कैलकुलेशन आपको हमेशा याद रखना है। यहाँ पर जो आपका अधिकतम राशि कैलकुलेट आपने किया है उसमें सात लाख से जितना अधिक राशि है, ठीक है, सात लाख से अधिक कितना है हमारा तीन लाख नौ सॉरी तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये, तो तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये को हमको माइनस करना होता है हमने जो कैलकुलेशन किया है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो अधिकतम राशि है तीन, हमारा देखिए तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये हमारा अधिक राशि है सात लाख से, ठीक है। लेकिन ये अधिकतम आपको मैंने बता रखा है भाई, है ना, ये सत्ताईस हज़ार सात सौ सत्तर रुपये तक जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए हमारा जो कैलकुलेशन है वो पच्चीस हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपये था, उसमें हमने घटा दिया हमारा सात लाख से जो अधिक राशि था उसको, तो हमारा आया इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ। अर्थात आपको यहाँ पर इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये का छूट मिलने वाला है। जो डायरेक्ट पहले अगर आप सात लाख तक होता तो आपको पच्चीस हज़ार का जो छूट मिलता है ना वो नहीं मिलेगा, बल्कि आपको यहाँ पर मार्जिन मनी का लाभ इस प्रकार लेना है जैसे मैंने वीडियो में समझाया है। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये में हमें क्या करना है इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ को घटाना है, क्योंकि हमें यहाँ पर केवल इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये का छूट मिलने वाला है। तो हमारा उत्तर कितना आ रहा है नौ सौ तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये। अर्थात यहाँ पर हमें तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। इक्कीस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये का हमें छूट मिल रहा है, अब हमें टैक्स देना पड़ेगा तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस। और इसी तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये का हमें क्या करना पड़ेगा, चार परसेंट शिक्षा उपकर जो हम निकालते हैं, स्वास्थ्य उपकर जो निकालते हैं वो निकालना है, तो एक सौ संतावन रुपये हुआ। अब ये दोनों राशि को हम जोड़ेंगे, नौ तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये और एक सौ संतावन रुपये को हम जोड़ेंगे, इन दोनों का जो योग है वही हमारा आयकर होगा। इतना ही राशि हमें क्या करना होगा, पटाना पड़ेगा। अब आपको क्लियर हो गया होगा। तो इनको जैसे ही हम जोड़ते हैं तो हमारा राशि कितना आ रहा है, चार हज़ार पचासी रुपये, है ना। यहाँ पर दशमलव के बाद की संख्या को आपको जोड़ लेना है, अन्यथा कई लोग क्या करते हैं, दशमलव के बाद जो राशि होता है एक्चुअल में वो पैसा होता है, अगर वो पचास पैसे से अधिक है तो हम सामने वाले को एक रुपये अधिक बढ़ा देंगे, और अगर वो पचास पैसा से कम है, ठीक है, तो हम क्या कर देंगे, रुपए को उतना ही लिखेंगे, उसको ना बढ़ाएंगे ना कम करेंगे। इतना तो समझ आ गया होगा। अब ये हमारा जो राशि दिख रहा है, है ना, चार हज़ार पचासी रुपये, यही हमारा क्या है, टैक्स है। अब मान लिया जाए आपने टैक्स के रूप में पहले से कुछ कटौती करा रखा है, क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि हमारा सालाना आय कितना होने वाला है और लास्ट में बहुत सारा राशि कटाना पड़ता है, तो हमने पहले से दस हज़ार दस हज़ार रुपये टैक्स के रूप में कटा दिया था, क्योंकि हमें अंदाज़ा था, लेकिन बहुत सारे जो डीए है नहीं मिला, जिस कारण से हमें इतना टैक्स नहीं पटाना पड़ रहा है। अगर डीए डीए मिला होता तो हमें इतना राशि पहले से कटा कट, पटाना पड़ता, हमने पहले से कैलकुलेशन कर रखा था। अगर डीए मिलता तो, तो बहुत सारे डीए राशि का हमें भुगतान नहीं किया गया है, जिस कारण से हमारा चार हज़ार पचासी रुपये ही टैक्स के रूप में कटेगा, और हमने पूर्व में दस हज़ार कटा रखा है। तो ये दस हज़ार रुपये जो है, जो जितना राशि अधिक हो गया होगा वो हमें माइनस में, मतलब हमने राशि अधिक दे दिया और टैक्स पटाना है केवल चार हज़ार पचासी रुपये का, तो आप क्या करेंगे, दस हज़ार में चार हज़ार पचासी रुपये को आप माइनस करेंगे, और वास्तव में हमने पैसा पहले से दे रखा है, तो माइनस करने के बाद जो राशि आएगा वो हमारा एक्स्ट्रा राशि है जो हमने सरकार को पहले से दे रखा है और वो हमें देगा, इसलिए इस राशि को हम माइनस रूप में लिखेंगे, अर्थात सरकार हमें पाँच हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये रिटर्न करेगा, इसलिए इसको हम माइनस में लिख दिए हैं। तो इसको आप जानकारी के लिए यहाँ पर जब भरेंगे कि आपने कितना रुपये पहले से पटा रखा है, वो राशि आपको माइनस होगा, तो यहाँ पर इसको माइनस रूप में यहाँ पर माइनस करके लिख दीजिएगा, ताकि आपको कैलकुलेशन में कोई परेशानी ना हो, और ये राशि आपको वापस हो जाएगा जब आप लोग आईटीआर फॉर्म भरेंगे। जी हाँ, आईटीआर फॉर्म जब हम भरते हैं तो ये राशि हमको वापस हो जाता है जैसे ही आईटीआर फॉर्म भरेंगे। तो दोस्तों निश्चित रूप से इस प्रकार की जानकारी के लिए आप हमें फॉलो जरूर कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा।